सभी को मेरी तरफ से राम राम। एक और दुखद समाचार है Eidgah Srinagar से आ रहा और मैं आपको बता दूं कि ये एक बार फिर से इन जाहिल आतंकियों की, इन फ्रस्ट्रेटेड आतंकियों की एक बार फिर से इन्होंने जो है एक नॉन लोकल street vendor जो कि एक छोटी सी रेहड़ी चलाने वाला गोलगप्पे बेच रहा था कश्मीर में, उसे जो है गोली मारी है। फ़िलहाल उसे जो है तत्कालीन नज़दीकी हॉस्पिटल में ले जाया गया, लेकिन वहाँ पर डॉक्टरों ने उसे जो है मृतक घोषित कर दिया। ये अभी अभी की खबर है जो कि Eidgah से आ रही है और तस्वीर भी बड़ी दर्दनाक आ रही है। मैं आपको वो तस्वीर दिखा भी नहीं सकता क्योंकि तस्वीर में आ, सिर्फ लहू ही लहू है चारों तरफ और आ, उस तस्वीर में उस गोलगप्पे वाले की रेड़ी और कुछ सामान गिरा हुआ है और साथ में उसका जो खून है वो वहाँ पर रोड पर पड़ा हुआ है। ये एक बार फिर से इन आतंकियों ने जो है एक खूनी खेल खेलना कश्मीर में शुरू कर दिया है और ये Srinagar सिटी में दूसरी वारदात है जो एक नॉन लोकल street vendor को एक बार फिर से गोली का निशाना बनाया है। ये गोलगप्पे बेचने वाला व्यक्ति वहाँ पर गोलगप्पे की रेड़ी लगाए हुए था, जिसे जो है आतंकियों ने जो है वहाँ पर गोली मारी है और जब इनको नज़दीकी हॉस्पिटल महाराजा हरि सिंह हॉस्पिटल में ले जाया गया तो वहाँ पर जो है इन्हें मृतक घोषित कर दिया गया है। ये अभी की बड़ी खबर है जो Eidgah इलाके से आ रही है। तस्वीर बड़ी ही दर्दनाक है जो तस्वीर सामने आ रही है और मैं आपको बता दूं कि उस जो नॉन लोकल जो street vendor है, जो गोलगप्पे की रेड़ी लगाने वाला था, वो रहने वाला बिहार का था और इसका नाम अरविंद कुमार है। अरविंद कुमार जो कि बिहार का रहने वाला था, इसे गोली मारी है कश्मीर के अंदर। एक बार फिर से माइनॉरिटीज़ के ऊपर कश्मीर में हमला हुआ है और ये हमला एक बार फिर से नॉन लोकल के ऊपर है। नॉन लोकल हिंदू के ऊपर जो है गोली चलाई है कश्मीर के अंदर आतंकियों ने और ये आदमी का कोई कसूर नहीं था, बिहार का रहने वाला था, इसका नाम अरविंद कुमार और ये वहाँ पर कश्मीर में सिर्फ गोलगप्पे बेच रहा था। ये इसका एक छोटा सा वहाँ पर काम था जो काम इन आतंकियों को पसंद नहीं आया। इससे पहले भी एक गोलगप्पे बेचने वाले के ऊपर जो है हमला किया था जिसका नाम पासवान था और बीरेंद्र पासवान जो भी बिहार के ही रहने वाले थे और अब अरविंद कुमार ये भी बिहार के रहने वाले हैं जिनके ऊपर हमला किया है। ये बड़ी खबर आपको मैं कश्मीर इलाके से दे रहा हूँ जो अभी अभी सामने आ रही है और इसके अंदर जो दुखद समाचार ये है कि ये व्यक्ति बिहार का रहने वाला एक नॉन लोकल जो व्यक्ति जिसकी वहाँ पर एक छोटी सी एक दुकान रेडी लगाई हुई थी गोलगप्पे की। और आप ये देखेंगे ये तस्वीर, ये मैं तस्वीर आपको पूरी नहीं दिखा सकता जिस तरह से ये तस्वीर पूरी की पूरी यहाँ पर आ रही है। आप इसमें देखेंगे ये तस्वीर जो सामने है, इस तस्वीर के अंदर आ, आ, सामने रक्त पड़ा हुआ है, खून पड़ा हुआ है उस street वे-, vendor का जो कि वहाँ पर रेड़ी लगाए हुए था, गोलगप्पे की रेड़ी। और ये आप देखेंगे ये उसकी रेड़ी पड़ी है, ये उसकी चप्पल भी वहीं पड़ी है, जो उसके स्लीपर्स हैं वो वहाँ पड़े हुए हैं। और इसके साथ साथ आप देखेंगे ये उसकी एक जो रेड़ी के ऊपर एक डस्टबिन टाइप की एक छोटा सा एक बक्सा लगाया होता है, वो भी वहाँ पर पड़ा हुआ है। ये दरिंदे आतंकियों का एक बार फिर से जो है खूनी खेल है जो कश्मीर में शुरू हुआ है। मैं आपको बता दूं ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं, ये तस्वीर जो है ये आपके सामने आप देखेंगे ये रेहड़ी है और उनके चप्पलों, चप्पल वहाँ पड़ी हुई है, स्लीपर्स वहाँ पे पड़े हुए हैं। और ये देखें किस तरह से ये हरकत है इन जिहादी आतंकियों की जो कश्मीर में देखने को मिली है। और मैं आपको ये बता दूं ये अभी-अभी की पूरी वारदात है Eidgah कश्मीर की, Srinagar Eidgah की, जहां पर एक बिहार के रहने वाले गोलगप्पे बेचने वाले अरविंद कुमार को जो है Eidgah के पास जो है गोली मार दी। ये दूसरी नॉन लोकल एक हिंदू की किलिंग है कश्मीर के अंदर। इससे पहले एक कश्मीरी हिंदू पंडित को मारा, फिर एक लोकल कश्मीरी जो वहाँ पर रहने वाला एक सुमो प्रेसिडेंट था, सुमो एसोसिएशन का प्रेसिडेंट था, और उसके बाद एक आ, सिख लेडी को मारा, उसके बाद जम एक जम्मू के हिंदू माइग्रेंट को मारा, और उसके बाद एक लोकल वहाँ पर जो लोकल street vendor का काम कर रहा था, बाहर का रहने वाला नॉन लोकल, उसको मारा बिहार के रहने वाले को। और आज एक और जो है नॉन लोकल जो कि बिहार का रहने वाला था, अरविंद कुमार, गोलगप्पे बेच रहा था, उसको भी Eidgah के बाहर जो है इन जिहादी जलालती कायर आतंकियों ने अपना निशाना बनाया। ये है इन आतंकियों की, आतंकवादियों की सच्चाई जो आपके सामने है। और ये आतंक का खेल ये कश्मीर में खेलते हैं, क्योंकि कश्मीर में ये सोचते हैं जैसे इन आतंकियों के बाप का राज है कि यहाँ पर आकर बाहर से कोई काम नहीं कर सकता। क्यों काम नहीं कर सकता? आप लोग इस तरह से गोली मार रहे हैं। और आपको मैं ये भी बता दूं, जब हमारे Jammu Kashmir के लोग बाहर गए होते हैं तो उनके ऊपर छोटी सी भी कोई आंच आ जाए तो यहाँ पर रोना शुरू कर देते हैं यहाँ के लीडर्स। और जब बाहर के लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं और उनको गोलियों से छलनी किया जा रहा है तो आज लीडरों के मुंह से एक शब्द तक नहीं निकलता। पिछली बार भी आपने देखा वीरेंद्र पासवान का शव किस तरह से शर्म आनी चाहिए हमारी Jammu Kashmir सरकार को, शव को बाय एयर या किसी तरीके से बिहार तक नहीं भेजा। उनकी धर्म पत्नी वहाँ पर रो रही थी कि शव को दिया जाए, शव तक नहीं भेजा। जब जब मीडिया ने खबर चलाई, हमने खबर चलाई, Twitter के ऊपर खबर चली, उसके बाद जाके उनको चेक बांट रहे थे। और आज भी देखिए, आज भी देखिए बिहार का रहने वाला ये अरविंद कुमार गोलगप्पे की रेड़ी लगाई हुई थी, इसको वहाँ पर कश्मीर के अंदर मार दिया। क्या इनके बाप का राज है यहाँ पर कश्मीर के अंदर इन आतंकवादियों का, जो यहाँ पर हम बाहर के नॉन लोकल या फिर हिंदू कम्युनिटी के लोग या सिख कम्युनिटी के लोग या जो मिनॉरिटीज़ के लोग हैं वहाँ पर काम नहीं कर सकते, नौकरी नहीं कर सकते, वहाँ से भाग कर आना पड़ेगा। ये 1990 का समय नहीं है, समय बदल चुका है। और इस समय ग्यारह इनके आतंकवादियों को भी मारा है जो आतंकी इस तरह के घिनौने काम करते हैं पिछले दिनों में। और मैं आईजी आईजी साहब को एक बार फिर से अपील करूंगा, इन आतंकियों को छोड़ना मत। अब अगर ये स्पीड पकड़ी हुई है इन आतंकियों का ख़ात्मा करने की, तो इन आतंकियों का जो है जल्द से जल्द पूरी तरह से ख़ात्मा किया जाए, क्योंकि नॉन लोकल्स, हिंदू माइग्रेंट्स और कश्मीरी पंडित माइग्रेंट्स, हमारे लोकल कश्मीरी, उसके बाद सिख महिलाओं के ऊपर इन्होंने हमले किए हैं। आज एक बार फिर से इन्होंने नॉन लोकल पे हमला किया। ये बताना चाहते हैं कि यहाँ पर बाहर का कोई आदमी काम नहीं कर सकता। कोई आतंकवादियों का बाप का राज नहीं है कश्मीर में, कोई भी यहाँ पर काम कर सकता है। जब हमारे लोग जम्मू से बाहर कहीं पे काम कर रहे होते हैं, छोटी सी आंच भी आ जाती है कि किसी का नाखून भी टूट जाता है तो शोर डालना शुरू हो जाते हैं। यहाँ पर आ, हमारे Jammu Kashmir के लोग जो हैं बाहरी स्टेट्स में जो है सेफ़ नहीं हैं, उनके लिए सिक्योरिटी नहीं है, तब वहाँ के चीफ मिनिस्टरों से आप सिक्योरिटी मांगते हैं। आज आप यहाँ पर नॉन लोकल्स को कौन सी सिक्योरिटी दे रहे हैं? कौन सी सिक्योरिटी यहाँ पर बिहार के लोगों को दी जा रही है? क्या कसूर था इस गोलगप्पे बेचने वालों का? कोई कसूर नहीं था। फिर भी आतंकियों ने इसके ऊपर गोली चलाई और वहाँ पर यह बताने की कोशिश की कि बाहर का कोई आदमी काम नहीं कर सकता। आतंकवादियों का बाप का राज नहीं है कश्मीर में, कोई भी आकर काम कर सकता है। और मैं आईजी साहब को एक अपील करूंगा कि जल्द से जल्द इन आतंकवादियों का सफाया किया जाए, ताकि कश्मीर के अंदर कोई भी आके काम कर सके, कोई भी आके नौकरी कर सके। ये उन्नीस सौ नब्बे नहीं है। धन्यवाद। एक बार फिर से मेरे साथ अरविंद कुमार जी की आत्मा की शांति के लिए आप सब लोग ओम शांति का जाप करें। राम राम।